द्रिलिंग, मशीने, वैक्यानिक, आर्मी, टेकनोलजी, कटर्स, मैप, ब्लूप्रिंट, क्या-क्या इस्तमाल नहीं हुआ? पराधा महिने से ज्यादा हो गया, फिर भी अब तक 41 जिन्दगिया काली अंधेरी सुरंग में फसी है, सक्री टनल में फसी है, जरा सुची है, हम आप घर में दो घंटे बिजली कटी रह जाए और रोश्नी ना हो तो कैसे बेचैन हो जाते हैं, और यहां करीब 400 घंटों से घ लोगों को पता है कि उन्हें निकालने की हर संभव कोशिश हो रही है, उनकी आवाज सुरी जा रही है, पर जब एक खबर जाती है कि मशीन तूट गई, बीट में विशाल काय पहाड़ आ गया, तो कलेजा धक से रह जाता है, बाहर उनके परिजनों के सामने आप्शन नही एक नई तारीख तक वो सुरंग तक अपनी टक्टकी को आगे बढ़ा देते हैं, सबसे पहले उत्तरकाशी टनल में चल रहे 41 मजदूरों के रैस्क्य ओपरेशन की इन चार तस्वीरों को देखिए, प्लान ए और प्लान बी के फेल होने के बाद अब वर्टिकल ड्रिलिंग के जरिये मजदूरों तक पहुँचने की कोशिश की जा रही है, करीब 90 मीटर ड बड़े बड़े अधिकारी देश के सबसे बड़े अधिकारी के साथ मौके पर पहुचें। जितनी संभावनाय तलाशी जा सकती है, जितनी टेकनोलोजी का इस्तमाल किया जा सकता है, वो सब कुछ लगाया जा रहा है। उत्तरकाशी की टानल में फसे मजदूरों को बाहर निकालने के लिए, उत्तराखंड की धामी सरकार से लेकर पूरा का पूरा दिल्ली धरबार लगा हुआ है। पीएम मुदी रेस्क्यू ऑपरेशन का पलपल का अपडेट ले रहे हैं। 12 नवंबर से अब तक 16 दिन में पीएम ने उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी से चार बार फोन पर बात की है। इसके लवा उनकी पूरी टीम राहत और बचाव कारे की जानकारी पीएम तक पहुँचा रहे हैं। 13 नवंबर को से अब धामी को पीएम का पहला फोन कॉल गया। 17 नवंबर को पीएम लगातार राहत और बचाव का अपडेट लेते रहे। 21 नवंबर को से अब धामी को पीएम का दूसरा फोन कॉल गया। 24 नवंबर से अब धामी को पीएम का तीसरा फोन कॉल गया। और 25 नवंबर से अब धामी को पीएम का चौथा फोन कॉल गया। PMO की तरफ से प्रधान मंत्री के प्रधान सचिव PK मिश्रा और हुम सेक्रटरी अजे भला अज आपरेशन का निरिक्षंटर ने पहुचे कौन बोलने हैं आचा कवर्ष नहीं आप लोग कैसे हैं आप लोग सब ठीक है किसी की कोई तबियत की कोई प्रॉब्लम नहीं है खाना मिल रहा है क्या क्या मिलना था अच्छा और अभी आज तो हम आए है मैं आया हूँ प्राइम मिनिस्टर आफिस से हॉम सेकेर्टी साबी आए है सब लोग काफी मैनत कर ले हैं जितने जल्दी आप लोग को निड़ा जा सकता है कोशिश सब कर रहे हैं पी के मिश्रा प्रधान मंत्री के प्रधान सचिव हैं अजे कुमार भला केंद्रिये ग्रह सचिव हैं यानि भलेई पीम खुद सिलक्यारा में मौजूद ना हूँ लेकिन उनके दो सबसे भरोसे मंद अधिकारी ने पूरी चेकलिस्ट तयार कर रखी है निरिक्षन और मौायना दोनों प्रापर हो रहे हैं पीम के प्रधान सचिव पीके मिश्रा पीमो के प्रशासनिक प्रमुख है वो पीम मोदी के प्रमुख सलाकार भी है जरूरत के हर मसले पर वो पीम को सला देते हैं प्रधान मंत्री द्वारा सौपे गए मंत्रालेओं और विभागों के मामलों की देख रेक करते हैं। उन्हें इस टनल के अंदर ले जाकर वास्तुई सिती क्या है? क्या चुरौतिया रही है? वो उन्हें दिखाया गया है। गटना स्थल पर मलबा गिरता रहा जिससे रेस्क्यू के काम में देरी हुई। चौधा नवंबर को आट सो नौसो मिलिमीटर के स्टील पाइप लाए गए जो की मलबे को अंदर ठकेल सके पर वो भी फेल हुए। 14 तारीक को ही बर्मा मशीन के जरिये ड्रिलिंग के कोशिश हुई जो नाकाम साबित हुई। 15 तारीक को अमेरिकी ओगर मशीन मंगाई गई जिससे ड्रिलिंग करने में काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा और 25 नवंबर को इसके ब्लेड स्टूट गए। 26 नवंबर को वर्टिकल ड्रिलिंग शुरू ही जिससे अब तक 36 मीटर तक खुदाई हो चुकी है। जो हॉरिजॉन्टल ड्रिलिंग का लगबग दोगुना है। बचाब कर्मियों का कहना है कि इस रफ्तार से ड्रिलिंग करते हुए उस सौ घंटे में मजदूरों तक पहुच जाएंगे। से नीचे जो ड्रिल करने वाली मशीन है यह वो है जैसे बताया गया था आज प्रैसवारता में भी जो ड्रिल बिट थी वो 45 मीटर तक कर सकती थी यह 45 मीटर से जाधा करेगी। यह वो ड्रिल बिट है लेकिन अभी आपने देखा यह एक्सिडेंट हो गया था अभी एक्सिडेंट करके प्रेन ने इस ट्रक के टायर मुड़ गये थे जो अभी हमने रिकॉर्ड भी किया है और उसके बाद इसे यह ठीक किया गया। लेकिन वर्टिकल ड्रिलिंग में कई सारी अर्चने और बाधाएं आने की गुंजाइश है। पहली दिक्कत है ड्रिलिंग के दौरान ग्राउंग वाटर का मिलना जो कि ड्रिलिंग में परिशानी खड़ी करेगा। दूसरी दिक्कत है तूफान और बर्पारी और तीसरी दिक्कत बारिश के आसार। पहली दिक्कत हैं के दौरान गषालत तरीका है, वो ट्रिनल का है और तरनल में मैन्वल ड्रिलिंग के बाद ही कुछ क्याम आगे बढ़ेगा। इस के लावा जो प्लैन B बनाया गया है उसमें सेना एहम भूमिका में है। इस प्लैन के तहट सुरंग में मैनुवल ड्रिलिंग यानि की हाथों से ड्रिलिंग की जाएगी। मैनुवल ड्रिलिंग में भारती सेना के जाबाज और दूसरी एजंसियों के लोग हाथों से मलबा हटाएंगे। अथोड़े और चैनी से टरनल के भीतर मलबे को हटाया जाएगा। ऐसे में मुसीबत में आवाज लगाई गई है सेना से जुड़े मद्रास सैपर्स को जो इस काम में माहिर हैं। जिस सरह से चूहा बिल खोद कर उससे मिट्टी बाहर निकलता है। ठीक उसी तरीके से टरनल को कोदने के बाद मिट्टी निकाली जाएगी। और फिर आगर के ही प्लेटफॉर्म से पाइप को आगे धगेला जाएगा। कहते हैं कि उम्मीद पर दुनिया कायम है। उम्मीद जब तक जिन्दा है तब तक आप जिन्दा है। आज यही उम्मीद सिल्क्यारा टरनल के मुहाने पर दिखाई दी जब पानी के रिसाव ने ऐसी आकरिती उके री जिसे वहां मौझूद लोग भगवान भोलेनात की आकरिती बताने लगे। लोगों ने कहा कि भक्तों को बचाने के लिए खुद भगवान भोलेनात आये है अज सुमवार का दिन है भगवान शिव का दिन है ऑपरिशन इतना लंबा खिच रहा है तो अब उम्मीदें चुकी इस आकरिती को लेकर बाते भगवान शिव की आकरिती बताई जा रही है तो भगवान शिव पर उम्मीद है कि अब भगवान शिव भी बेड़ा पार करें परकिरती संप्दा से परिपूरित हरी बरी चटानों से तारू गुलमों से आच्छा दीत है अवस्तितमस तानों से जिसके रग रग बशे हुए है अडर ग्यानी शिव अविनासी अपना प्यारा देश है भारत जहां बसा है उत्तरकासी यह उत्तरकाशी की धर्ती है यहां पर काशी विश्वनात का भी मंदिर है और यहां कणकण में लोग शंकर को मानते हैं कंकर कंकर में शंकर की बात करते हैं तो यह बहुत बड़ी बात नहीं है कि यहां सीव की आकिरती उभर कर आई है स्थानिय लोगों का ये भी मानना है कि यहादसा बाबा बॉखनाग के प्रकोप की वज़े से हुआ बाबा बॉखनाग को पहाडों का रक्षक कहा जाता है उत्तरकाशी के राडी टॉप इलाके में बाबा बॉखनाग देवता का मंदिर है बाबा बॉकनाग को स्थानिये लोग ईश्ट देवता भी मानते हैं बाबा बॉकनाग देवता को लेकर ग्रामीनों में काफी माननेता है भगवान को मनाने और सभी लोगों की सकुषल वापसी के लिए हवन पूजन भी किया जा रहा है हास्था के जरिये उम्मीद बनाई और बांधी जा रही है तो वही रेस्क्यू में एक-एक क्योंकि सवाल 41 जिंदग्यों का है कोई भी गलती बड़े हादसे का रूप ले सकती है जो टरनल के बाहर है वो परिशान है कि अंदर फसे लोगों को कितनी जल्दी बाहर लाया जाए और जिनके करीबी टरनल के अंदर है उनकी तकलीफ सिर्फ वही समझ सकते है भूख प्यास तो अंदर मिट रही है पर दिल भी घबरा रहा है कि आखिर इतनी देरी क्यों हो रही है कितना समय और लगेगा आखिर हम सब बाहर कब निकलेंगे उत्तरकाशी से राकेश पांडे बर्खा शर्मा अभिशेक सिना और दिली से अभिशेक राज के साथ विरो रिपोर्ट टाइमस नाउन अभरत